नमस्कार, आप देख रहे हैं kashish news और आपके साथ मैं हूं दीपक शर्मा। बाबा विश्वनाथ की नगरी में विश्व गुरु बनने की दिशा में देश को आगे ले जाने का दावा करने वाले नरेंद्र मोदी ने तीसरी बार अपनी दावेदारी सांसद के रूप में पेश कर दी है। वैसे तो मोदी एनडीए नेताओं के लिए गारंटी का पर्याय बन गए हैं, लेकिन मोदी खुद अपनी जीत सुनिश्चित करने के लिए बाबा के दरबार में पहुंचे और साथ ही जमा हुए एनडीए खेमे के सभी सहयोगी। बाबा से आस तो सबको होती है, लेकिन मोदी की जीत की चाहत तो जनता जनार्दन ही पूरा करेगी। और ऐसा भी नहीं कि मुकाबले में कोई और नहीं है, पर क्या पूरी होगी बीजेपी और नरेंद्र मोदी की बाबा से आस और काशी पर विश्वास का सुफल मिलेगा? सवाल तो पुछेंगे और इस सवाल का जवाब देने के लिए हमारे साथ कुछ मेहमान हैं, उनसे आपका परिचय करा दें। हमारे साथ आरजेडी की ओर से पार्टी का पक्ष रखने के लिए मधु मंजरी जी हैं, बीजेपी की ओर से पार्टी का पक्ष रखने के लिए राकेश पोद्दार जी हैं और कांग्रेस की ओर से पार्टी का पक्ष रखने के लिए शिशिर कौंडिल्य जी हैं। आप तीनों का बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले तो राकेश पोद्दार जी, आपसे सीधा सवाल ये कि जब कोई विरोधी खेमे का नेता मंदिर पहुंचता है, मस्जिद पहुंचता है, चादर पोशी करता है, तो उस पर कई सवाल खड़े किए जाते हैं, लेकिन जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तीसरी बार अपने संसदीय क्षेत्र में नॉमिनेशन के लिए पहुंचते हैं तो वो भी वही प्रक्रिया का पालन करते हैं, तो फिर विरोधियों पर हमला किस मुंह से बोलें?
दीपक जी, ऐसा नहीं है। हमारे देश के प्रधानमंत्री देखिए कल पटना भी आए थे तो गुरुद्वारे जाने का काम किया और गुरुद्वारे के बाद रैली का प्रोग्राम किया, हाजीपुर गए, हाजीपुर के बाद मुजफ्फरपुर, मुजफ्फरपुर बाद छपरा गए, उसके बाद फिर बनारस गए। बनारस में रैली की, सुबह मॉर्निंग में उन्होंने गंगा जी में जाकर स्नान कर कर गंगा जी की आरती की, आरती करने के बाद बाबा विश्वनाथ के दर्शन करने गए। ऐसा नहीं है, हम लोग जो भी काम करते हैं एकदम स्पष्ट रूप से भगवान को साक्षी मानकर काम करने की ओर चलते हैं और जो विकास की बात हो, संकल्प की बात हो, हम लोग उसको लेकर चलने का काम करते हैं। और दूसरी बात रही कि सभी नेता आज हमारे जितने भी एनडीए घटक दल के थे, सभी नेता माननीय प्रधानमंत्री जी के नॉमिनेशन में गए। और सबसे अच्छी बात रही कि जो उनका पैरोकार थे, जो उनके मतलब नॉमिनेशन में जाने वाले लोग थे, जो एक सोनकर समाज से आते थे, जो हमारे बनारस के जिला महामंत्री थे, और उसके बाद शास्त्री जी थे जो प्राण प्रतिष्ठा के समय जिन्होंने समय दिया था कि समय बिल्कुल ठीक है, उसी वो शास्त्री जी थे। और उनके बाद एक पटेल समुदाय से वो थे और कुशवाहा समाज के थे।
हम्म।
यानी मैंने हम लोगों ने सबका साथ, सबके विकास, सबके विश्वास, सबके प्रयास के साथ माननीय प्रधानमंत्री जी ने अपना नाम नॉमिनेशन किया है।
लेकिन यहाँ सिर्फ सबका साथ सबका विकास नहीं, जिस जातीय समीकरण की बात होती है वो भी साधा गया, और सिर्फ इस लोक की नहीं है और नौ ग्रहों को भी साधने का प्रयास किया गया। जैसा आप खुद कह रहे हैं कि जो भविष्यवक्ता, जो आचार्य मुहूर्त सही सटीक और देखकर निकालते हैं, उन्हें भी साथ में रखा गया था। तो क्या खुद पर भरोसा नहीं है उस व्यक्ति पर जो सबकी गारंटी ले रहा?
नहीं नहीं, खुद पे भरोसा है, भगवान पे तो भरोसा रखना ही पड़ेगा, प्रभु पे भरोसा नहीं नहीं दीपक जी, प्रभु पे भरोसा रखना पड़ेगा।
नहीं नहीं, भगवान पे कोई दिक्कत नहीं है, खुद पर हाँ।
प्रभु का भरोसा सबका है, सभी का प्रभु है। प्रभु को साथ में लेके चलना ही पड़ता है। और दूसरी बात रही, हम लोग कोई भी कार्य करते हैं, जैसे हमारे यहाँ भारतीय जनता पार्टी में एक परंपरा है कि हम शुरुआत भी जो करते हैं तो भगवान का नाम लेकर ही शुरुआत करते हैं। शुरुआत में कहीं कोई भी हमारे जो संसदीय क्षेत्र का चुनाव लड़ते हैं वो लोग भी खुद करते हैं।
हम्म।
आपने देखा होगा पीछे हमारे माननीय लालू प्रसाद जी की बेटी पुत्री आचार्य जी भी जाके अपना बाबा भोलेनाथ को मनाने का काम किया, नॉमिनेशन कराने का काम किया। ऐसा नहीं है, सभी लोग करते हैं, मानना चाहिए, सनातन को मानना चाहिए, अपने धर्म को मानना चाहिए।
चलिए, आपने इस बात का जिक्र कर लिया तो हम मधु जी के पास चलते हैं। मधु जी, आपको तो याद ही होगा उस समय भी किस तरह का बखेड़ा खड़ा हुआ था कि राम को कोसते हैं और नॉमिनेशन से पहले मंदिर जाकर माथा टेकते हैं और फिर नॉमिनेशन के लिए जाते हैं। अब वही बातें इधर हो रही है, तो क्या कहेंगे आप?
देखिए, सबसे पहली बात है कि जो जिस धर्म को मानता है उस धर्म के लिए जो भी शुभ काम करने जाता है लोग तो उसको वहाँ उस मंदिर, मस्जिद या गुरुद्वारा जो भी जिनका होता है, जो धर्म को मानते हैं वहाँ जाते हैं। लेकिन सवाल उठता है कि आप करें तो सही, कोई और करे तो गलत, ये गलत बात है। मैंने अभी एक देखा था स्टीमर पे अभी आदरणीय प्रधानमंत्री जी बाइट दे रहे थे, तो मुझे बाइट देखकर बड़ा आश्चर्य लगा। देश का प्रधानमंत्री किसी मीडिया को बाइट दे रहा है, वन टू वन दे रहा है, और उसमें इतना मतलब क्या बोला जाए, आपको अपने कार्यों पे भरोसा नहीं है, इतना इमोशनल होकर के आप आंसू दिखा रहे हैं, ये कर रहे हैं, तो बड़ा ये दुखद की बात है कि जो प्रधानमंत्री जी पूरे दुनिया की गारंटी लेते हैं, पूरे देश की गारंटी लेते हैं, और मोदी की गारंटी पे लड़ाई लड़ी जाती है, वो नरेंद्र मोदी जी को भरोसा नहीं अपने कार्य पे और जीतने पे, तो मुझे लगता है कि ये दुखद है। और अगर आप किसी पे एक उंगली उठाते हो तो तीन उंगली आप पे भी उठता है। ये नरेंद्र मोदी जी को और बीजेपी वाले लोग को सोचना चाहिए।
चलिए, इन आरोपों से तो राहुल गांधी भी बच के नहीं रह पाए हैं। शिशिर जी, क्या कहेंगे इस नॉमिनेशन के दौरान जो तस्वीरें उभर कर सामने आई, जो तैयारी नॉमिनेशन से पहले देखने को मिली, उस पर क्या कहेंगे?
बेसिकली दीपक जी, अब आ, मोदी जी को लग रहा है कि राम का ही सहारा है, जनता तो पूरी तरह नकार चुकी है और मुझे लगता है कि अब राम भी नहीं बचाने वाले हैं, क्योंकि उनके मन में अगर ऐसा होगा और वो इस बात को सोच करके वहां उस दरबार में गए होंगे कि राम जी करेंगे बेड़ा पार, उदासी मन काहे को डरे, लेकिन ऐसा कुछ होने वाला नहीं। क्योंकि समझ लीजिए दीपक जी, क्या है, राम हमारे आराध्य देव हैं और हम उनकी आराधना करते हैं। भाई इसके उलट नरेंद्र भाई मोदी क्या करते हैं, राम को बेचते हैं। भारतीय जनता पार्टी क्या करती है, राम की मार्केटिंग करती है और उस मार्केटिंग के साथ ऐसा इवेंट जो है वो तैयार करती है कि सब कुछ जो है वो राममय लगे, उनको लगे कि भाई राम जी के असली रखवाले तो यही हैं, जनता को ऐसा महसूस हो। तो राम जी इस बात को पूरी तरह देख रहे हैं और उनका उनका जो चाल चेहरा और चरित्र है और राम के प्रति जो राम के मार्केटिंग के प्रति आस्था जो है वो भी राम जी देख रहे हैं। और राम जी इस बार बेड़ा पार नहीं करने वाले हैं, क्योंकि प्रधानमंत्री जी को भी ये समझ में आ गया है कि जनता उनके, उनकी पार्टी को, उनके उम्मीदवार को पूरी तरह नकार चुकी है। दीपक
शिशिर जी, आप राम जी की मार्केटिंग के बिल्कुल राजेश जी, राकेश जी की प्रतिक्रिया जरूर लेंगे, लेकिन एक छोटा सा सवाल है, उस सवाल को मैं शिशिर जी से पूछ लेता हूं कि अगर 500 सालों बाद कोई ऐसा काम हुआ है तो लोग उसकी मार्केटिंग भी ना करें। टेंट में राम लला हुआ करते थे, अब उन्हें अपने भव्य दिव्य मंदिर में स्थापित होने का मौका मिला है, उन्हें वहां विराजमान किया गया है, उनकी जगह उन्हें लौटाई गई है, तो क्या इसकी मार्केटिंग न की जाए?
दीपक जी, ये जो सवाल आपका है बहुत अच्छा सवाल पूछा है और मैं थोड़ा इसके लिए एक मिनट का समय आपसे लूंगा। ये बताइए कि राम जी के मंदिर का जो निर्माण हुआ वो क्या भारतीय जनता पार्टी की वजह से हुआ या कोर्ट के आदेश पे हुआ? पहली बात। दूसरी बात ये कि क्या कोर्ट में भारतीय जनता पार्टी पार्टी भी थी? पार्टी कौन लोग थे? पार्टी निर्मोही अखाड़ा था, पार्टी स्वयं शंकराचार्य थे, पार्टी जो है वो मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड था। ये नरेंद्र मोदी और भारतीय जनता पार्टी कौन होते हैं? हाँ, ये लोग सड़क पर ताली और थाली जरूर पीट रहे थे। तो आप बताइए दीपक जी, क्या कोर्ट की कार्यवाही या कोर्ट का आदेश ताली और थाली पीटने से आ, आता है? सवाल है। ये कहीं से भी आपको याद होगा कि शंकराचार्य ने बाकायदा लगभग लगता है कि जो तैतालीस दिनों तक जो उसमें आर्ग्यूमेंट हुआ इलाहाबाद हाई कोर्ट में, उसमें लगभग 16 दिनों का आर्ग्यूमेंट जो है वो शंकराचार्य जी के द्वारा, मतलब उनके प्रतिनिधि के द्वारा किया गया और बाकी अपना अलग-अलग दिनों का कोर्ट का निर्धारण था। और उसके बाद वहां से आदेश आया, सुप्रीम कोर्ट के कॉन्स्टिट्यूशन बेंच ने भी अपने हिसाब से आदेश पारित किया और उस आदेश के मुताबिक, यानी कोर्ट के आदेश के मुताबिक राम मंदिर का, वर्तमान में जो राम मंदिर का निर्माण हुआ है वो भी आधे अधूरे निर्माण में ये लोग प्राण प्रतिष्ठा करने लगे। वहां भी पॉलिटिकल इवेंट इन लोगों ने बनाया और शंकराचार्य जो सनातन के सुप्रीम कोर्ट माने जाते हैं, और शंकराचार्य ने इस बात का विरोध किया कि न मंदिर का नख बना और न सिख बना, आखिर प्राण प्रतिष्ठा किसकी हो रही है। दूसरी बात, शंकराचार्य ने यह भी कहा कि जब प्राण प्रतिष्ठा ऑलरेडी हो चुकी थी तो फिर सनातन व्यवस्था में किसी भी प्रतिष्ठित मूर्ति के दोबारा प्रतिष्ठा का विधान नहीं है। यह भी विरोध का एक, यह भी विरोध की एक वजह रही शंकराचार्य। और तमाम जितने पीठ चारों पीठ के शंकराचार्यों ने इसका विरोध किया। लेकिन एक एक सुन लीजिए, लेकिन एक सुन लीजिए, एक पॉलिटिकल इवेंट बना करके और भारतीय जनता पार्टी ने जिस प्रकार से उसको कैश करने का काम किया दीपक जी, इस देश की जनता ने देखा और इस बार के चुनाव में देश की जनता जवाब दे रही है इसका।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। और आप कह रहे हैं कि कैश करने का वो प्रयास भी विफल रहेगा। राकेश जी, आप क्या कहेंगे?
देखिए, बहुत दुर्भाग्य लगता है कि एक सनातन धर्म को मानने वाले लोग सनातन का ही उंगली उठाते हैं। कुछ दिन पहले तेजस्वी प्रसाद जी कहते थे कि प्रधानमंत्री भी हिंदू थे, मुख्यमंत्री भी हिंदू थे। तो मैं इनसे पूछना चाहता हूं राष्ट्रीय जनता दल के लोगों से कि 1990 में भी तो हिंदू ही प्रधानमंत्री थे और मुख्यमंत्री भी हिंदू थे, तो कश्मीर में हिंदू ब्राह्मणों के साथ क्या हुआ? पहली बात। दूसरी बात, भाई साहब बोल रहे थे राहुल गांधी जी, राहुल बाबा तंज कसा करते थे दीपक जी हम लोगों पे, कहता कि मंदिर वहीं बनाएंगे, समय नहीं बताएंगे। लेकिन हमने हमारे देश के प्रधानमंत्री सदन में भी कहा, सदन के बाहर भी कहा कि सुप्रीम कोर्ट के आदेश पे प्राण प्रतिष्ठा में देश के एक नागरिक होने के आपकी बात मैंने मैंने सुनिए मेरी बात
अरे भाजपा पार्टी भी थी क्या? नहीं नहीं, कोर्ट में भाजपा पार्टी, मैं पूछना चाहता हूं, कोर्ट में भाजपा पार्टी भी
नहीं,
भाई साहब,
थी क्या?
तारीख तो आप
भाई साहब सुनिए,
और जब कोर्ट में
इनसे पूछते थे ना, ये
पूछते थे, आप पूछते क्यों थे?
भाजपा पार्टी नहीं थी तो भाजपा क्रेडिट लेने की दावेदार कैसे है?
मैं
मैं सवाल पूछना चाहता हूं आपसे।
देखिए भाई साहब सुन लीजिए आपका, मैं आपको सवाल का जवाब दूं। फिर राहुल गांधी क्यों कहते थे सोनिया गांधी राम राम नहीं, राहुल गांधी क्यों सवाल पूछते?
अरे ये सवाल का जवाब है। अरे भाई सवाल पूछे उसका जवाब दीजिए ना।
अरे भैया सवाल, मैं सवाल का ही जवाब दे रहा हूं, सुन लीजिए। राहुल गांधी तंज कसा करते थे, सोनिया गांधी जी तंज कसा करती थी, और उसके बाद ये कहते कि राम मंदिर का, राम मंदिर के 1990 में हमारे घोषणा पत्र में था, आज का भी घोषणा पत्र में हमारे में आया कि प्राण प्रतिष्ठा हो, मानव का कैसे विकास हो, इस संकल्प भारत में, विकसित भारत में 2024 में मैंने हम लोगों ने रखा है।
भाई आप पार्टी थे क्या कोर्ट में? मैं दीपक जी सवाल पूछना चाहता हूं भारतीय जनता पार्टी के मित्र से कि क्या ये कोर्ट में पार्टी थे?
दीपक जी सुन लीजिए सवाल, मैं कह रहा हूं सारी सवाल का जवाब कोर्ट में नहीं, 1990 से 1990 से लेकर 1990 से लेकर घोषणा पत्र में कार सेवक मारे गए, गुप्ता परिवार मारे गए, कितने परिवार लोग हुए, रविशंकर प्रसाद जी उनके पैरोकार थे, विजय गोयल उनके पैरोकार थे।
क्या ये कोर्ट नहीं, नहीं क्या कोर्ट के आर्ग्यूमेंट में इनका पार्टिसिपेशन था? क्या इनका प्रतिनिधि कोर्ट में आर्ग्यू कर रहा था? भाई ये सब बिना मतलब की बातें हैं, ये केवल और केवल झूठी क्रेडिट लेने की कोशिश है भारतीय जनता पार्टी के द्वारा, एक कुत्सित प्रयास है इनका।
रविशंकर प्रसाद जी अभी जिंदा हैं, वो हमारे पैरोकार थे। लाल कृष्ण आडवाणी की रथ आ रही थी, राष्ट्रीय जनता दल के लालू प्रसाद यादव ने समस्तीपुर में उस रथ को रोकने का काम किया। ये कहते हैं, अरे भाई साहब अब कहते क्या, आपने रोकने का काम किया, लेकिन सोनिया गांधी से
क्या बात है, ऐसी बात ये जो है,
चले बीजेपी को
लेकर राहुल गांधी से लेकर लालू प्रसाद
अरे क्या जो है, अरे
आप श्रेय नहीं देंगे, लेकिन
यादव ने रोकने का काम किया।
लॉजिकल बात कीजिए साहब।
कैसी बात कर
बीजेपी आप पर यह आरोप लगाएगी कि राम मंदिर निर्माण कार्य में अड़ंगा डालने का प्रयास कांग्रेस ने किया, बिहार में राम रथ को रोकने का प्रयास आरजेडी ने किया, यानी कि राम के काम में रुकावट डालने की कोशिश की गई, इसका आरोप तो आप पर लग रहा है, भले ही आप बीजेपी को श्रेय लेने से रोक रहे हो।
नहीं क्यों श्रेय लेंगे ये? मैं पूछना चाहता हूं कि
दीपक जी मैं स्पष्ट रूप से
नहीं,
अगर अगर भाई कोर्ट
कहता हूं,
रुकावट के आरोपी तो होंगे आप।
का आदेश, भाई कोर्ट के आदेश की कॉपी पब्लिक डोमेन में है ना, मैं ये पूछना चाहता हूं भारतीय जनता पार्टी के मित्र से कि उस कोर्ट के आदेश की कॉपी को देखें, उसमें जो भी पक्ष होता है और उसका जो पैरोकार होता है बाकायदा उसमें नाम मेंशन होता है।
अरे भैया रविशंकर प्रसाद कौन है?
क्या आपका नाम मेंशन है? कौन है?
रविशंकर प्रसाद कौन है आप बताइए।
हम नहीं जानते रविशंकर प्रसाद को, कौन है?
भारतीय जनता पार्टी के नेता है, वो पैरोकार थे, वो पैरोकार थे, राम मंदिर का पैरोकार थे, उन्होंने लड़ा उन्नीस सौ नब्बे से लेकर भारतीय
तो भारतीय जनता पार्टी पार्टी थी? अरे भारतीय जनता पार्टी पार्टी थी उसमें। मैं क्या कह रहा हूं भाई, किसकी ओर से पैरोकार थे वो?
चलिए, ये
वो प्रोफेशनल,
जनता पार्टी की तरफ से थे
दिलचस्प स्थिति है कि
अगर वो प्रोफेशनल,
और वकील थे।
राम मंदिर निर्माण
क्या बात है,
क्या बात कर रहे हैं?
के श्रेय को लेकर जिस तरह से प्रधानमंत्री खुले मंच से बोल रहे हैं और यह आरोप भी लगा रहे हैं कि अगर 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 आईएनडीआई अलायंस की सरकार बनी तो रामलला को फिर से टेंट में भेजने का काम किया जाएगा।
ये जो है आप, आप पढ़ लीजिए उसके पढ़ लीजिए।
ये खुले मंच से, चुनावी मंच से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कह रहे हैं। हालाँकि आज उन्होंने नामांकन दाखिल किया है, इस पर हम थोड़ी बातचीत और करेंगे। फिलहाल समय हो चला है एक छोटे से ब्रेक का, जल्द लौटते हैं।
क्या है कि प्रधानमंत्री जी कभी कांग्रेस पर तंज कसते हैं, कभी जो है आरजेडी पर तंज कसते हैं, कभी विरोधी में जो भी खेमा है उस पर तंज कसना प्रधानमंत्री अपना जन्मसिद्ध अधिकार समझते हैं। और 10 वर्षों में जो उन्होंने वो सत्ता में रह करके जो उन्होंने काम किया है दीपक जी, उनके पास उस काम को बताने के लिए एक फूटे शब्द नहीं है प्रधानमंत्री जी के पास।
चलिए, हर संबोधन 20 से लेकर 35-45 मिनट तक का होता है। सिर्फ इतने देर तक कांग्रेस की माला न प्रधानमंत्री जपते हैं न दूसरे नेता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नाम की माला जपते हैं। अपनी अपनी बातें रखी जाती है, ये अलग बात है कि उसे कितना आप सुनते हैं, कितना दूसरों को सुनाते हैं। बहरहाल सवाल वही है कि क्या इन बातों का प्रभाव प्रधानमंत्री को अपने चुनाव क्षेत्र में अपने मतदाताओं के सामने भी उसी अंदाज में रखना पड़ेगा या वहां कुछ आसान होगा रास्ता? और जो एकजुटता दिखाने का प्रयास है वो क्या दर्शा रहा है? क्या प्रधानमंत्री को ऐसे नेताओं की जरूरत है जिनका काशी विश्वनाथ में उस तरह का जनाधार भी नहीं हो? क्यों बुलाया गया?
देखिए दीपक जी, पहले मैं कांग्रेस के नेताओं से मैं कहना चाहता हूं कि देखिए, विधानसभा का चुनाव नहीं हो रहा है, लोकसभा का चुनाव हो रहा है।
हम्म।
राष्ट्रीय जनता दल का अपना घोषणा पत्र है, कांग्रेस का अपना घोषणा पत्र है। तो मैं इनसे पूछना चाहता हूं, बिहार के अंदर ही दो घोषणा पत्र है, लेकिन सुन लीजिए, सुन लीजिए, अस्थिर से मैं आपकी बात बड़ी धैर्यपूर्वक
एक सेकंड शिष्य जी, बिल्कुल नहीं, नहीं
नहीं, मैं, मैं इंटरप्ट नहीं कर रहा हूं, मैं
नहीं नहीं सुन लीजिए,
आपको समय देंगे।
अपनी, अपना
हाँ
सुनिए।
मौका मांग रहा हूं।
बिल्कुल,
उसके बाद इनका अपना घोषणा पत्र है कांग्रेस का, राष्ट्रीय जनता दल का अपना घोषणा पत्र है, सीपीआई है, सीपीएम का अपना घोषणा पत्र है। इनसे पूछे कि विधानसभा का चुनाव हो रहा है, लोकसभा का चुनाव हो रहा है, चाहे पूरे प्रदेश, दूसरे प्रदेश की बात करता हूं। उन्होंने कहा रोड शो की बात, हमारे देश के प्रधानमंत्री और पूरे एक साल पहले, एक वर्ष पहले भारतीय जनता पार्टी ने 16 कार्यक्रम बिहार के अंदर और रोड शो, ऐसा नहीं है कि बिहार में हुआ, पूरे देश में रोड शो होता है। चार प्रोग्राम होते हैं, शाम को रैली रोड शो होता है, चार प्रोग्राम होते हैं, शाम को रोड शो होता है। ये रहा बात। इन्होंने विकास की बात कही, हम लोगों ने जो वादा किया था चौदह में जो वादे किए थे 535 वादे, वादे 99% वादे दीपक जी हम लोगों ने पूरा किया। 2019 में 225 वादे को लेकर आए थे, लगभग 224 वादे को हम लोगों ने पूरा किया। मार्च में जाते जाते सीएए कानून था, उसको भी लागू कराने का काम किया। आने वाला समय जो घुसपैठिया अंदर है बांग्लादेशी धर्म के हिसाब से हमारा देश बंटवारा हुआ, उसके बाद जो घुसपैठिया है उसको निकालने का काम करेंगे। रही बात सुनिए, और विकास की बात कर रहे हैं, 35 किलोमीटर प्रतिदिन सड़क बनाने की बात, ये पुरानी बात, बहुत समय लग जाएगा बताने में। नए काम मैं बताता हूं, नए मेरे योजना है, मैं उस योजना पे बताना चाहता हूं मेरा क्या विकसित है।
सत्तर वर्ष के युवा और सत्तर वर्ष के जो बुजुर्ग लोग होंगे उनकी स्वास्थ्य की चिंता भारतीय जनता पार्टी करेंगे, चाहे मध्यम वर्गीय हो, चाहे अंतिम पंक्ति में गरीब वर्ग, वर्ग के लोग हो, चाहे अमीर हो, उनकी स्वास्थ्य की चिंता करेंगे। वंदे भारत ट्रेन हम लोगों ने चलाने का काम कर रहे हैं, जिसमें स्लीपर और चेयर कार और मेट्रो ट्रेन भी होगा। उसके बाद उत्तर भारत, दक्षिण भारत में हम लोगों ने आ, ट्रेन लाने का काम कर रहे हैं, जिसका ट्रेन का नाम है बुलेट ट्रेन, वो लाने का काम कर रहे हैं। और सभी राज्यों में की मांग है कि दो करोड़ नए घर बने, उसको बनाने का हम लोग काम करेंगे। उसके बाद रही,
ये सारा चुनाव प्रचार यहीं कर लेंगे क्या
नहीं सुनिए सुनिए, नहीं नहीं, सारे चुनाव पर सारी बात बता रहा हूं, पाइपलाइन के पाइपलाइन के द्वारा सुनिए,
भाई? सारा चुनाव प्रचार यहीं कर लीजिए kashish news पे ही।
शिशिर जी, आप तो कह रहे
बिहार में निवेश
पाइपलाइन
थे ये कुछ बताते ही नहीं है, मोदी जी कुछ
कितना होगा इस पे भी है आप लोग का कुछ
नहीं नहीं,
गिनाते ही नहीं है।
कि बिहार में निवेश कब आएगा, बिहार में फैक्ट्रियां कब खुलेगी, बिहार में मेडिकल कॉलेज कब खुलेंगे, बिहार में इंजीनियरिंग कॉलेज कब खुलेंगे, बिहार में एक्सप्रेसवे कब बनेगा? आप इस पे बात बताइए।
बिहार की बात करते बड़ा दुर्भाग्य लगता है, बिहार की बात कर रहे हैं मेरी बहन, बड़ा दुर्भाग्य लगता है दीपक जी।
बिहार में पलायन कब रुकेगा, बिहार का पलायन कब रुकेगा बताइए ना, बिहार का पलायन कब रुकेगा?
बरौनी, बरौनी हमने खाद, सुनिए, यूपीए सरकार थी,
बिहार की बात करना दुर्भाग्य है। आप सुनिए
बिहार, बिहार की बात कीजिए, सुनिए ना।
बरौनी की खाद फैक्ट्री आपने बंद कर रहे हैं।
और आप जब देश की बात करते तो बताइएगा लद्दाख के
क्या बात बोल रहे हैं।
सुनिए,
आपके एमपी ने क्या बोला पता है आपको? आज जो लद्दाख जल रहा है, जम्मू कश्मीर, इसको क्यों नहीं दिखाते हैं आप लोग? इसके बारे में बताइए ना।
कश्मीर जल रहा है, 370 जैसे मुद्दे, 35 जैसे मुद्दे को खत्म कर, आप लोग तंज कसा करते थे, कहते खून की नदियां बह जाएगी, खून की नदियां बह जाएगी, उसको हम लोगों ने काम करने का काम किया।
आप बताइए ना, 370 में जो आपने वादा किया था, वादा नहीं पूरा। आपने लद्दाख का एमपी, आपका एमपी जो लद्दाख का एमपी जो है आपको छोड़ के गया और उसने बोला कि मैं गलत पार्टी के साथ था, उसका बहकावे में आ गया,
आपको उस समय संविधान, लोकतंत्र इनको खतरे में नहीं आ रहा था दीपक जी,
चलिए ठीक है, वक्त का अभाव,
वो आपका एमपी ने बोला।
लोकतंत्र संविधान खतरे में नहीं आ रहा, आज
ठीक है,
लद्दाख को आज आप बुरी तरह
लोकतंत्र संविधान
ठीक है राकेश जी,
से बर्बाद कर रहे हैं।
बात कर रहे हैं।
आपने अपनी बातें, पुराने काम और आगे की योजनाएं बता दी।
वहां पे चाइना का
मधु जी, बिहार के लिए क्या मिल रहा है ये सवाल खड़े कर रही हैं, लेकिन आपने मैनिफेस्टो पे एक सवाल खड़ा किया, शिशिर जी उस पर जवाब देना चाहते थे। शिशिर जी संक्षेप में, समय नहीं है, क्या पहले आप बातचीत करके एक कॉमन मिनिमम प्रोग्राम तैयार नहीं कर सकते, बाद में झगड़ा ना हो जाए?
जी जी, मैं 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 मुश, मैं मुश्किल से दीपक जी, मैं मुश्किल से डेढ़ मिनट का समय आपसे लूंगा।
जल्दी से,
नहीं, डेढ़ मिनट
ये
थोड़ा कम,
इनसे घोषणा पत्र पे बात पूछ लीजिए,
ये जो है सुन लीजिए,
बस वही
घोषणा पत्र पे
अरे भाई
वही हम पूछ रहे हैं,
इनसे
सुन लीजिए ना,
वही पूछ रहे हैं
पूछिए घोषणा पत्र में क्या है।
अरे भाई इनको इनको
राकेश जी, वही मैंने पूछा है
एनडीए का घोषणा
ये जो है अब सुन लीजिए,
कि बाद में
पत्र एक है,
सुन लीजिए,
झगड़ा ना
इनका दो तीन क्यों है?
सुन लीजिए।
हो, इसका क्या व्यवस्था है?
कोई भी पार्टियां दीपक जी अगर अलायंस में आती हैं तो एक कॉमन मिनिमम प्रोग्राम के तहत आती हैं, ठीक है ना। तो कॉमन मिनिमम प्रोग्राम जो है आरजेडी के एजेंडे से भी लिया जाएगा, मेरे एजेंडे से भी लिया जाएगा, और जो भी अलायंस में दल हमारे हैं, हमारे साथ हैं, यानी इंडिया अलायंस में हैं, उनसे सुन लीजिए।
मतलब आप ये सुनिश्चित कराते हैं कि झगड़ा नहीं होगा अपनी अपनी बातों, उतना समय नहीं है शिशिर जी,
पहले मैं पहले मैं पूरी बात कर, भाई पूरी बात मैंने उतना सब मैं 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 दूसरी बात और कहता हूं।
जनता को
अभी बिहार
जल्दी से।
कांग्रेस का जो है,
बताना होगा, चुनाव अभी है, आप बात
अभी बिहार की
मैं
मालूम
बातों को करना है दुर्भाग्यपूर्ण कर
बताऊंगी, सिर्फ एक
चुनाव अभी है,
रहे
पॉइंट है,
चुनाव अभी
बता रहे थे
कांग्रेस ने बोला 35 लाख रोजगार
चल रहा है दीपक जी, चुनाव अभी चल रहा है,
भाई।
देंगे और ये आरजेडी ने बोला 1
चुनाव अभी चल रहा है, अभी जनता को बताना होगा आपका
सवाल
करोड़।
हाँ,
संकल्प क्या है, आपका विकसित भारत क्या है।
पंद्रह जो 35 लाख, एक मिनट, नहीं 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 नहीं, 35 लाख जो रिक्त है अभी खाली जो है उसको पहले भरेंगे और उसके बाद 1 करोड़ नौकरी की बात हुई है।
तो मतलब जोड़कर सवा करोड़ नौकरियां हो जाएंगी। हम्म हम्म
जो लोग आप लोग बोलना भूल जाते हैं, जो रिक्त है अभी खाली जो जगह है, नौकरी का जो
भाई साहब, भाई साहब प्रधानमंत्री पहले ही दो करोड़ प्रतिवर्ष नौकरी की बात कर चुके हैं,
हमने
वो
जगह
ये भूल गए क्या?
तो ये भी कह रहे हैं ना
दिया,
खाली है, रिक्त
कि जो
दो
जगह को
सड़कें
हमने दिया दो
करोड़
35 लाख
करोड़ नौकरी,
बन रही है,
प्रतिवर्ष
खाली है उसको
जो और
हमने
पहले
नौकरी की बात
दिया,
भरेंगे
निर्माण कार्य हो रहा है उसमें
अरे
प्रधानमंत्री
और उसके बाद
रोजगार नहीं
हमने
1
मिला।
जी कर रहे हैं
करोड़ नौकरी
दिया भाई साहब,
और।
एक रोज़गार इन्होंने नहीं दिया और रोज़गार जो था।
चलिए देखना दिलचस्प होगा कि आखिरी चरण में क्या होता है। चलिए वक्त वक्त अब हमारे पास नहीं है। बहुत बहुत धन्यवाद मधु मंजरी जी, शिशिर कौंडिल्य जी और राकेश पोद्दार जी अपना समय देने के लिए, इस चर्चा में शामिल होने के लिए। देखना दिलचस्प होगा आखिरी दौर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चुनावी मैदान में होंगे और अब तक की उपलब्धियों को बताकर जो प्रत्याशियों के लिए गारंटी लेते थे वो गारंटी उनके खुद के लिए कितना कारगर साबित होगी, ये दिलचस्प स्थिति देखने को मिलेगी। चार तारीख को सब कुछ साफ हो जाएगा। फिलहाल अगले एपिसोड में एक और सवाल के साथ हम फिर मौजूद रहेंगे। तब तक के लिए देखते रहिए kashish news.